Hello guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, सूर्य हमारे सौरमंडल का मुख्य सदस्य है। यह पूरे सौरमंडल के द्रव का 99.99% भाग इसी के पास मौजूद है। दोस्तों, सूर्य को केंद्र मानकर पृथ्वी के साथ कुल 9 ग्रह इसके चक्कर लगाते हैं। सूर्य का प्रकाश यम ग्रह तक जाने में 5 घंटा 30 मिनट का समय लेता है, जो कि दोस्तों हमारे सौरमंडल का अंतिम सौर है। दोस्तों, सूर्य की उत्पत्ति आज से लगभग 5 अरब वर्ष पहले हुआ था। तब यह सिर्फ गैस व धूल के कणों का विशाल बादल था। समय के साथ साथ इन बादलों में एक केंद्र का निर्माण हुआ। यह केंद्र आगे जाकर सूर्य का कोर बना। अत्यधिक गुरुत्वाकर्षण के कारण सूर्य के कोर का तापमान 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस है। दोस्तों, हमारा सूर्य 71% हाइड्रोजन, 26.5% हीलियम व 2.5% अन्य तत्वों से मिलकर बना है। इसके कोर में अत्यधिक ताप व दाब होने के कारण दो हाइड्रोजन के परमाणु मिलकर एक हीलियम परमाणु का निर्माण करता है। इस क्रिया में द्रव्यमान क्षति भी होता है। यह द्रव्यमान ऊर्जा के रूप में उत्सर्जित हो जाता है। दोस्तों, इसी कारण हमारा सूर्य ऊर्जावान है। सूर्य के कोर में उत्पन्न ऊर्जा को इसके सतह में आने में लगभग 5 करोड़ वर्ष लगता है। दोस्तों, सूर्य अपने अक्ष में पूर्व से पश्चिम दिशा में घूमता है। इसी प्रकार घूमते घूमते सूर्य हमारे मंदाकिनी का चक्कर लगाता है। सूर्य को मंदाकिनी का एक चक्कर लगाने में 25 करोड़ साल का समय लगता है, जिसे ब्रह्मांड वर्ष या कॉस्मोस ईयर भी कहा जाता है। दोस्तों, सूर्य हमारे मंदाकिनी दुग्ध मेखला के केंद्र से लगभग 30,000 प्रकाश वर्ष की दूरी पर स्थित है। दोस्तों, सूर्य प्रति सेकंड अपने सतह के 1 वर्ग मीटर के क्षेत्रफल में लगभग 6 करोड़ 30 लाख जूल एनर्जी उत्सर्जित करता है। यह ऊर्जा पृथ्वी तक आते आते पृथ्वी के 1 वर्ग मीटर के सतह पर महज 1367 जूल रह जाता है। दोस्तों, सूर्य हमारी पृथ्वी से 13 लाख गुना ज़्यादा बड़ा है। इसी कारण इसका गुरुत्वाकर्षण भी पृथ्वी की तुलना में 28 गुना ज़्यादा है। इसी कारण दोस्तों, अगर आपका वजन पृथ्वी में 60 kg का है तो वही वजन सूर्य में 1680 kg का होगा। दोस्तों, सूर्य अब से 5 अरब साल बाद से 40% ज़्यादा चमकेगा, जिसके कारण से पृथ्वी में उपस्थित सभी जल वाष्प बनकर उड़ जाएंगे। और आज से 7 अरब 70 करोड़ साल बाद सूर्य लाल दानव में बदल जाएगा, जो लगभग 200 गुना ज़्यादा बड़ा होगा, जो बुध ग्रह तक भी पहुंच जाएगा। तो दोस्तों, यह था मेरा वीडियो सूर्य के बारे में। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो like, comment, share and subscribe जरूर कीजिएगा। एंड नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक में चाहिए कमेंट में ज़रूर बताइएगा।